कि वेल्कम फ्रेंड्स कॉलम डिटेलिंग के लिए हमें जाना है थ्रीडी व्यू में थ्रीडी व्यू में यहां से सित कॉलम को रखना है कि एस पर जोमेट्री हमें जाना है अभी हम गए डिजाइन है जहां पर हमें लॉंजिटुटुटुनल रेंफोर्सिंग का ओप्शन से लिख करना है और देखो अभी यह 14 1440 1440 1440 तो उसके लिए 1440 के लिए हमें 16 mm के 8 बार लेने पड़ेंगे 16 mm के 8 बार लेने पड़ेंगे या फिर हम ट्राइ करेंगे 16 mm के 6 बार जिसका एरिया है 1205.76 और 12 mm के दो बार पकड़के चले समझो तो उसका एरिया है 226.08 तो वह आता है 1431 आता है और हमें चाहिए 1440 चाहिए तो फिर वह सैटिस्पाय नहीं होता है वह इसलिए हमें 16 mm के 8 बार ही लेने पड़ेंगे उस केस में थीके तो अभी कॉलम का डिटे लिंग है इस टेबल पर कॉलम मार्क कॉलम के भी ग्रूपिंग करने हैं साइज ओफ कॉलम B and D 300 by 600 इसे जहां जहां तक वो कमन आते हैं वहाँ-वहां तक उनके grouping यहाँ पे भी करना है along the height along the floors उसके बाद links links आते हैं up to h by 4 from beam column joint and middle part में तो यहाँ पे अभी हमारा column का number आ गया उसके बाद column की size आ गई उसके बाद यहाँ पे 8 mm sorry 8 बार 16 mm के 8 बार 16 यानि कि यह from bottom to top पूरा चला जाएंगे उसके पाद फिर आता है shear reinforcement की बारी उसके लिए फिर से display design info में shear reinforcing करना है तो यहाँ पे देखो 665 and 332 यानि कि यह जो है वो middle part वाले है और यह जो है वो towards the support है थीक है तो अबर अगर हमने समझो 665.06 किया 665.06 divided by 100.48 उसके लिए 6.61 यानि कि 7 बार आ जाएंगे 1000 divided by 7 तो आ जाएंगे 142 के यानि कि same है उसका भी जो क्राइटेरिया है वो as per is 13920 ये 8 mm डाया 100 center to center minimum चाहिए तो इसके हिसाब से shear reinforcement देना है और bottom में जो है आया जो है वहां हमारा 142 यानि कि 140 यहां पर आ जाएगा 8 mm 140 center to center यहां पर वो आ जाएगा तो ऐसे इस तरह से देने है allocate three bar as per detailing तो यहां पर अगर देखा जाए तो देखो यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 बार जो है 20 mm के और उसके उपर वाले फ्लोर में 16 के आने वाले है 8 number of bars ऐसा ही C4 का 12 bars आएंगे 20 mm के उसके उपर 10 बार आएंगे 20 mm के उसके उपर 8 बार आएंगे 20 mm के यह ऐसे देना है यह stirrups के detailing है यहां पर as per is 13920 यहां पर shear wall के detailing है रिंग कैसे आएंगे cross ties कैसे आएंगे तो इस तरह से column का detailing करना है अब slab का जो है slab का detailing और designing मैं आपको next वीडियो में सि झाल झाल